जुर्देश के लिए हमेशा साथ में लड़े आज दुश्मन बन क्यों हमने समने खड़े उनकी कहानी अभी बाकी है जिनका बस नाम ही काफी है C.I.D. फापसार हाई सोनी एंटर्टेंबंट तेलिविजिन पर सूराज सूराज मौम यह तरवास है क्यो नहीं खोल रहा है सूराज मुकल कहा हो तू कहा चलेगा है हमें बिना बताए कहा हो मुकल कहा हो तू मुमा प्लीज मत रोये अब पापा जाहाँ पियोंगे बिल्कुल खी तूंगे देखना वो जल्दी खर वापिस आजाएंगे आप परिशान मतो हमने साब जगा डूड लिया कही नहीं मिले अब कहा डूड़ेंगे उनको कहा डूड़ेंगे विभी आगे सूरज सूरज दर्वासा खोलो दर्वासा खोलो सूरज खोल रहा हूँ आप अंदर चलिए हो सकता पापा अंदर आगयो मैं अपने जाबी से खोजी हूँ सुरज सुरज यह सब क्या है हाँ आप लोग भूल गए ना तो मैंने अपने लिए छोड़ी सी पाजे मुमा आपके काई आगा मुमा अपने हैने दीचे वो होश्मे नहीं है कैसा बेटा है तु तुझे बाप की बिल्कुल भी चिंता नही है अज तु रएट बच्चे हैं जस्चे टेंशन मतलो डैड आजाएंगे आवजीदी आओ के काट से सुरज छोड़ इटा है या दुश्मन तेरे पापा गायब है और तुझे पाटी की पड़िया हमाजी रहा है तु अज़क्र माजी कर रहा है तु अज़ लगया मेरे केक नही काट ऊट अङा दम कैई जब दाट लाट आएंगे मेरे केक काटने न काटने से इट कjust लेना दिना मेरे छासे सुरज शरज it सुरज खें, सुरज लें कि या करू इस लड़के का चोड़ी उसे आप आईए ममा बैठिए मैं पाने लेकिया आती हूं आपके लिए कि नितू क्या हुआ इस नितू क्या हुआ है कुई है गरपे की नहीं है नितू देदी भावी कोई है अपनी चाबी से दर्वाज़ खोलना पड़ेगा दर्वाज़ कोई क्यों नहीं खोल गाए नितू देदी भावी काई सब लोग कोई दर्वाज़ क्यों नहीं खोल रहा है सूरज भाबा सूरज भाबा सूरज भाबा होश में आईए सूरज भाबा सूरज भाबा भाबी क्या हुआ? नीतू देदी देदी होश में आए भाबी होश में आए माम अब ठीक तो है अब खड़े होए अशिश का कटा हुआ असर सूरज का कटा हुआ असर क clues इतने तुने मारा उसे ॰ै क्या है। आषिशका क्टा हो अजे कि वॉर्ण आप मारूगा ऐuç अमीं तुम्राइन काड़ केका में अव्रीज में पीर टाष Freeze पीर को है। हमनी के पड़िए हवा पाई तुम लोगे यहा यह बता है। जूट मत बोल! जूट मंत बोल! अशी शंकर है सह सह यहाँ तो कुछ नहीं है कहाँ गया? पी गोंगी मैने और शरी यूद्हा दूखोए वेने देखा यहीं तु था वीना, निकी तो बोल वीना, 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 आशिष, वीना, आशिष कहा है निकी आँटी, अबी तेक तो कुछ पता नी चला है, वो मुकल अंकल के साथ ही गए थे लेकिन आपको कुछ पता चला दाड का? हाँ निकी वो बोल नितु कहा है डाट? वो बात ऐसी है ना निके की? नितु प्लीज बोल मुझे डर लग रहा है. वो अच्छली समझ में नहीं आ रहा है, तुम्हें कैसे बता हूँ? आटी प्लीज बोल ये डाट कहा पर है, मुझे बहुत डर लग रहा है आटी. तरहसल बात ये है की... नितु, क्या हुआ है? नितु, चुपो जाओ. नितु, चुपो जाओ. चुपो जाओ. सूरज, सुरज बता हूँ ने मेरे डाट के साथ क्या किया है? मैने ऐसा कुछ नहीं किया मेरे यकीन करो. और वो मेरे भी तो अंकल है, भला मैं नहीं क्यों मारूंगा. चुप करो, सूरज. मुझे पता है तुम नेशे में कितना दूत रहते हो. तुमने मेरे डाट को मारा है, सूरज. मैं तुमे चोड़ू मेरे ने. निकी, अच्छा. सुनो, सुनो. वीना, वीना कहा है? आदी, वो प्रताब अंगल के साथ मौम डाट को डूड़ने के लिए कर रात गई थी. और जब वो पूरी रात आई नहीं, तो मैंना अज मम को गॉल किया, तो प्रताब अंगल और मौम दोनू का इपोन से चौप जा रहा है. चलो, प्रताब के घर चलते है, चलो, सुराज. चलो. अरे, दर्वाजा तो खुला है? वीना, बम्मा, वीना, अंटी, वीना, वीना, अंटी, मौम? वीना, को? लग्ता है, यहांको छुवा है. मौम, जो एडी को बिल्लाना पड़ेगा. इतना सारा रुखो? जाको. आशिश को यहां तो नहीं मारा. हो सकता है, मॉम. घर किसका आ लिए? सिर्फ पृताप अंकल का. कुछ? तो आप लोग, आप लोग यहां क्या कर रहे हैं? सिर्फ, मेरी डाड और मुकुल अंकल दो दिन से घर नहीं आये, तो उन्हें ढूड़ने के लिए, मेरी मॉम और पिताप अंकल भी गए थे. और उनका फोन सुच आप जाने लगा, तो हम लोग उन्हें ढूड़ने यहां पर आये. और मुझे इन लोगों ने बताया था, कि मेरे डाड का कटा हूँ सर इनके फ्रिज में. क्या? इनका? डाड का सर फ्रिज में? क्या बात कर रहे है? और यह मुकल? सर, उनका भी कोई पता नहीं चल रहा है. तो कैसे हो सकता है? फ्रिज में डाड का सर? अभी शित चल कर देखते हैं. लेकिन अब तो सर है ही नहीं. क्या? सर नहीं है. कभी कह रहे हो सर है कभी कह रहे हो सर नहीं क्या मतलब यिसका सर मुझे मेग ठांटी और नीटु ने बोला था कि मेरे डाट बार्ट का इ Epic में ऑपी से ऐसा कुछ भी नहीं यह एक मेक एक में अब ड्लीस ठीक से एक बात बतायेए प्रिज में सर था या नहीं था? मैम, मैं बताता हूँ मैंने घर पे एक पार्टी रखी थी और मेरी मौम और दीदी डट को ठूनने के लिए बाहर गई थी वाँ, देख लिया बाप गायव है दो दिन से और बेटा पार्टी मना रहा है मैं सर यह जो रब वापस आए तो पार्टी तो खतम हो चुकी थी तो मैं नशे में बहुत था तो बेवश हो गया था लेकिन जब मैं सुबा उठा तो इन लोगों ने उस से बोला कि फ्रेज में कटा हूँ सर रखा सर मैंने खुछ जागर वहाँ पर देखा वहाँ ऐसा कुछ नहीं था अरे ऐसे कैसे अपने आप रिट से सर गायव हो गया मैं यह सही कह रहा है तब फ्रीज में सर नहीं था जब इनोंने सर देखा तब तुम कहा थे सर बताया दो कि मैं ब्योश परदा थोड़ी जादा भीली थी मुग तो देख रहा है कोई आया था महाँ पर? सर जब वहाँ कुछ था ही नहीं तो कोई आय या नहीं आया क्या फर्क पड़ता है विच सर मैंने और मॉम ने देखा था अशिष अंकल का सर फ्रिज में ही पड़ा था सर आप मेरा यकीन कीजिए ये सुरच बहुत नशे में था प्लीज सर प्लीज आप मेरे माम डाट को दूने सर देखो सुरच तुमारे लिए अच्छा यही होगा कि सही सही बता दो सर कहा है? कहां गायब हो? सर आप मेरा यकीन कीजिए वहाँ कोई सरवर नहीं था सिर्प ताइम खराब कर रहे हैं आप वहाँ कोई सर नहीं था तो फिर सिरगायब कहां हो गया? सर यहाँ फ्रिज में तो वो कटावा सर ही नहीं देखा, मैंने पहले ही कहा था अभी पता चल जाएगा सर यह देखो मुझरिन चाहे कितना भी चालाख हो कोई न कोई सुराग तो छोड़कर जाता ही है देखें यह खून के निशान खून के इसका मतलब है सिर्थ यहीं पर रखाता इस फ्रिज में तो फिर अब यह सिर्थ गया कहां कहीं पर तो छुपा के रखा है उसे बता सुरच कहां चुपा के रखा है सिर् सर मुझर इस सरवड के बारे में कुछ नहीं बता नहीं इससे मेरा कोई लेना देना है तो फिर गायब हो गया सिर् फ्रिज में से किसी ना किसी ने तो उसे उठाया है किसी ना किसी ने तो उसे उठाया है किसी ना किसी ने तो उसे चुपा के रखा है अगर तुमने नहीं चुपाया तो फिर किस नहीं चुपाया तो फिर किस नहीं चुपाया कौन आय था यहां पर? उनके अलाव कोई आय था? अरे सर कोई नहीं आय था? कोई तो आया होगा! याद करो जरह याद करो अच्छी तरद से! सर यह यह यहाद आया कोई आय था? कौन? सर वीना आटी आई थी वीना? क्या? मॉब वीना? निखी की मा, वीना, वो यहां किसले आया थी? क्या कर रही थी यहां पर? सर वो आई तो वो उससे एक फाइल बाग रहे थी, उन्हों ने बोला जल्दी जाओ और पापा के कमरे में ऐसे फाइल लेक्या हो फिर? सर फिर जब में फाइल लेक आया तो वह आथी नहीं? वीना जा चुकी थी गायव हो गई वीना सर कहीं सब के पीछे वीना कहा तो नहीं नहीं, आप यह क्या कह रही हो? महीं बॉब मेरे डाट से बहुत प्यार करती है और वो यह सब क्यों करेंगी? यह जोट बोल रहा है सर, सुरच यह कुनिया जोड़ो मिली जोड़ो मिली जोड़ो मिली शाद हो जाए सुरच एक बात बता, थीक से याद करके बता कि जब विना यहाँ पर आय थी तो तुम्हें कुछ अजीब सा लगा? मेरा मतलब है, उनके बरताव भी तुम्हें कुछ अजीब सा लगा या फिर किसी भी मात से अजीब लगा तुम्हे? अजीब सा, सर सर जब वो यहाँ आय थी तुम्हें पास एक बैग था एक बड़ा हेंडबैग बड़ासा हेंडबैग बड़ासा हेंड बैग, बड़ा हेंड बैग, वीनाची यहां आई थी एक बड़ा हेंड बैग लेके, क्यों? किस लिये? कुछ ना कुछ तो गडबड जरूर है, कुछ ना कुछ तो गडबड जरूर है, इस वीना जी के फोन रिकॉर्ड़्स चेक करो, सब पता चल जाएगा वो कहां पर थी अभिजेद, यह वीना की बीटी निखी ठीक कह रहे थी, यह देखो इसके फोन की डिटेल से दिखता है साफसा, कल रात वो प्रताप के घर गई, लेकिन उसके बाद तो अपने घर लोटी नहीं, और मुकुल के घर से निकलने के बाद, पर पंदरा मिनट बाद तो उसका प्रत्वी हो गया, वो लाल डॉट दिख रहा है, सुम्हों मुकुल के घर जाने से पहले कई और भी गई थी, गिरी नगर, गिरी नगर, गिरी नगर गई थी, सर और वहाँ पे एक घंटे रुक्की रहे, पर सर यह गिरी नगर तो बहुत सुन्साने लागा है, मुमबई से तकरिबान पांच छे घंटे की दूरी पेस, और फिर वहाँ जाके एक घंटा रुकी हो, तो उसके बाद में वो मुकुल के घर गई, और उसके बाद में उसका फोन ही बंद हो गया, यह सारा चक्कर है क्या विजीद, मुझे तो बहुत बड़ी गड़बड लग रही है, गिरिनगर क्यों गई थी? एक बार विना मिल जाती है, और कानी आगे बढ़ जाती है, इस विना की बेटी को बुलाओ, निकी को बुलाओ, देखो निकी, बिल्कुल गबराऊ मत, यह हम सब लोग तुम्हारी मदद के लिए ही है, सर, मेरी मुहम का कुछ पता चला, अभी त तुम्हारी मा को डूंडने के लिए, पर सर, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हो, मैं तो कुद इतनी टेंशन में हो, पता नहीं मम्मी कहाँ चली गई है, तेखो आप यह बताओ, जो वीना जी के साथ, किन-किन लोगों का उटना, बैटना, मिलना, जुलना होता था, रिष्ट रमेश अंकल, नलीनी आंटी, जीवन अंकल, आच्छा, तो उनके नंबर हैं आपके पास? जी हाँ, मेरे पस नंबर है, गुड़, ज़र नंबर बताएगे, रमेश अंकल का, वन फाइफ, और नलीनी आंटी का, जीवन, यहां? त्यांक यहां? थैंक यह मधश. अ, मिस्टर रमेश, यह मैं सी आटी ओफिसर बुल रहा हूं. सर्ब प्लिज मेरा ट्रस्ट कीजे, मेरी माम ने कुछ नहीं किया, और मुझे लगता है कही नगई उनकी भी जान खत्रे में सर्. निकी, कहा ना हमने तुमें, बिलकुल गबराओमत, हम तुमाने मापको कुछ नहीं होने देंगे, हम उने जरुरु आप अपस लेकर आएंगे, हाँ सर, सर लगता है, पता चल गया है, ये मुंबई पूने एक्सपेस हाइवे पे एक होटल है, होटल रेस्ट वेल, वीना जी के वाँ होने की ख़ब मेलिया है, होटल रेस्ट वेल, वाल वाल, यहां तो ताश के लिए या, कौन है आप लोग, और यहां हमारे कमरे में क्या कर रह चुपकर बैटोगी किसी को, पता नहीं जलेगा, पती का खून, ये सब क्या बत्वास है, ये क्या बोल रहे हैं अब, ये देगो, टायर के निशान, किसी कार के लग रहे हैं, निशान आके यहां पे खतम हो जाते हैं, और ये यहां से बापस, जल्दी बताओ, निकल, कुछ मिला, यहां पे कार के टायर के निशान मिले, कार आई है और फिर यहां से गई है, सर, एक बात ध्यान में रखना निकली, आदी रात को ये वीना उस जंगल में गई थी, मतलब कुछ न कुछ गड़बड करने के लिए ही गई यहां सर, समझे, अच्छी तरसे ढूंड़ो, देखो, ठीक है? ठीक है सार, ठीक है पताईए वीना जी, क्या करने गई थी गिरिनगर की जंगल में? गिरिनगर? जंगल? यह क्या बखवास कर रहे हैं? मैं कोई जंगल मंगल नहीं गई थी, समझें आप? बखवास हम नहीं कर रहे हैं, बखवास आप कर रही हैं बताओ, किरी नगर की जंगल में रात को क्यों गई थी? पुट, किरी नगर जंगल की, क्या बोले जा रहे, मैं कोई जंगल गंगल नहीं कई थी, समझे आप? ये लो, वीना जी, आपके सारे फोन रेकॉर्ड्स हमारे पास हैं, उन रेकॉर्ड्स हमें सब कुछ पता चल गया है, कि आप कहां कहां गई थी, और गब गई थी, पताओ, और तो और अपने पती आशिश की गर्दन काटके, मुखल की फ्रिज में रख दी तुम्हें, क्यों? क्यों गई थी, किरिनकर के जंगल में? मैं... क्यों गई थी? मैं... मैं वहाँ... सर, मैं साच कह रही हूँ, सर, मैंने कुछ नहीं किया, सर, मैं सिर्फ यहाँ पैसे गाडने आई थी, सर, और किसी काम से नहीं आई थी, सर, यहाँ प्लीज मेरी बात का यकीन कीजिए, सर. थोड़ी दर पहले थी कि आप यहाँ आई नहीं, अब कह रही है कि यहाँ पैसे गाडने आई थी, मैं... मैं बहुत डर गई थी, सर, प्लीज मेरी बात का यकीन कीजिए, मैं सिर्फ यहाँ पैसे गाडने आई थी, प्लीज. इसा कितना पैसा था, जो पैसा गाडना पड़ा, हाँ? बहुत सारा पैसा था, बैक भरके, और बैक भरके पैसे तो गाडने ही पड़ेंगे, ना, सर. कहाँ परे, जल्दी बताइए. सर, उदर आईए. चलो. सर, आगे है. आगे? जी, मैं आपको बताती हूँ. चलिए. कहाँ पर है? सर, वो जो पथर वहाँ पड़ा है, उसके नीचे. सर, आगे ना, सर, आगे विलाल वे खुदाइत ओजी है यहाँ पर? आपको. वो दो यसे दिखे विर्णा जी सच बताओ अभी भी मौका है सच सच बताओ सच बताओ है तो फिल अशिश का क्या, अशिश को तो तुम नहीं नहीं सर, अशिश को मैंने नहीं मारा सर, सर मैं सच कह रहे हूं, प्लीज सर मैं गार्ड, सर, हाँ हाँ सच यह देखी सर अशिश विनाजी, विनाजी वुट मॉनिंग, सर वुट मॉनिंग, क्या बाद है भाई? आस तो बड़े खुछनह दरहा दो अरे सर, जब मुझरीम हाथ लग जाया तो खुछी तो होती है क्यों तारिकाजी? क्या जब अगा? bnयए, क्या हमधे, क्या हमधे दॉक्टर को बलाओ? नहीं... बेठीटा... क्या करें लिए? बेठीए वाप अब आप बैठीए नहीं नहींट अर्या साफ मेने दवाई दे दी है हलकासा सर में दर्द हा वस क्या? सर में दर्द है? आप यह नहीं रह सकते हैं छलिए, मैं आपको दॉट्टर कर दोचा ले के चलता हूं छलिए चलिए कमार कीजिद करे भगा में दवाई देदी कहतो रहा हूं हां वो नहीं जाना चाहती है अब को कैसे बता नहीं जाना चाहती है और आपकी बजे से सर्में दर्दुआ होगा इनके अड़ा करें? और इतना काम करना थैं कि इनके सरमे दर्द हो गा? अशती tutorial के साथ ग्राइए‍टूर्ष कर चारी था था? अर्य यह मैं और दिल्ग काम थी हो भी आइ कर चारी, ज़ोगे नहीं। जाओ, मना लो लिगलो ज्याते हैं, मना ओ प्लीज, जो नहीं ओक्या क्या सर आप भी बच्चों की तरह रूट जाते हैं मैं तो मजाग कर रहा था यह मजाग था? हाँ सर तेसे पहले करता था देखो सुनो, तुम्हारे मजाग मुझे कभी पसद नहीं आए न पहले न आप कभी मजाग मत करना समझे देखा अरे सर पीज, बता दीजे नहीं नहीं, तुम्हेने बता हुआ हाँ फरुके क्या हुआ? इतने गुस्से में क्यो? तो क्या करूँ? यह अभी जीत मुझे जलाग बोल रहा है सही तो कहा है? क्या? क्या बला? नहीं, मैं पूछ रहा था, तो कुछ बताने वालाथ था नहीं यह सब मैं तो इंचर रिकton करना था रिकवेस्ट करना था रिकुयस्ट करना था जलाग बोलना रिक्क्वेस्ट करना होता है, क्या? अच्छा चलो बता दे, इक किस, agile is certificate क्या मतलब यह कि आशिष नहीं है अरे लेकिन सर तो आशिष का ही है ना हां सर आशिष का है लेकिन धड़ आशिष का नहीं है या तो फिर यह धड़ किसका है अगर आशिष का नहीं है तो अरे मुझे क्या मालूम या जंगल में तो तुम लोग गए थे ना देख सारूंखे जंगल में जो कुछ भी मिला ना, जो कुछ भी वो यहाँ लाके तेरे हाथ में ही सोब दिया था अब ये कह रहा है कि ये आशिश की लाश ये नहीं है अगर आशिश की लाश नहीं तो मेरा है किस की तो ये तो वीना ही बताएगे वीना, तो बुलाओ से वीना तो पर कहा गए वो पैसे निगल गया है। मुझे सच मुझे कुछ भी नहीं पता। जिसने वो रुपे निकाले हो वहां से उसीने वो लाश रग दियो वहां। अगर ऐसा है तो इसका मतलब यह हुआ कि कोई जानता था कि आपने पैसे वहां पे गाडे हुए है। पर वहां पे तो यही थी। हाँ मगर यह नहीं कर सकती। पर सर, मुखल के घर पे यह तो गई थी। क्यों गई थी मुखल के घर? और फिर वहां से गायब क्यों हो गई? सर, मैं वहां डाइरी रखने करी थी। डाइरी? कैसी डाइरी? हमें खबर मिली थी कि हमारे आइंकम टैक्स की रेड होने वाली है तो हमने सुचा कि मेरा और आशिश का डाइरी से नाम हटा देंगे और सारा पैसा जंगल में गाड़ देंगे और वो मुकल के या रख देंगे जिस से मुकल भज जाए जी किसको किसको मालूम था कि आप वहां पे पैसे गाड़ने जा रहे हैं प्रताप को ओ प्रताप जी सर लेकिन प्रताप ऐसा नहीं करेगा हुआ तो है अब उसने किया है कि नहीं हम देख लेंगे आप ये बताइए आप जानती है प्रताप इस वक्त कहा होगा जी सर वो उसी होटल में है रेस्ट में रूम नंबर फाइब जीरो सिक्स ऐसे कैसे मर गया आशिश हमें पूछ रहे हो तुम बताओ सर मुझे कुछ नहीं पता कुछ नहीं पता है तुम्हें क्या लगा यहां चुपकर बैटोगी तो किसी को पता नहीं चलेगा लेकिन सर मेरे यहां चुपकर बैठे की वज़े आशिश का खून नहीं था बल्कि कुछ और बात थी इंकम टैक्स की रेड की डर की वज़े से तुम यहां चुपकर बैठे हो विना ने हमें सब कुछ बता दिया है लेकिन ये बात मुझे बच्चती नहीं है प्रताप जी लेकिन सर यही सच है जैसे वीना को कॉल आया कि इंकम टैक्स की रेड ओने वाली है तो हम सब लोग घबरा गए डर गए थे सर इंकम टैक्स वालों से बचने के लिए मुकुल और आशिष पहले से कहीं जाकर छुप गए थे मुझे लगा ये दोनों तो भाग गए मैं फस जाओंगा इसलिए मैं यहां आकर छुप गयाता सर एक बात कहूं सच्चाई में ही तुमारी मलाई है तब सच सच बता सर मैं पिल्कुस सच कह रहा हूं सर देखे सर मैं एक बिस्नेस में हूं मैं अपने पार्टर को मारकर अपना बिस्नेस अपनी जिन्दगी क्यों परबात करूंगा और और आशिष नहीं तो सारा बिस्नेस समाल रखा था बल्कि उसकी मौस से तो सबसेज ज्यादा नुकसान मुझे उठाना पड़ेगा सर फिर मैं ऐसा क्यों करूंगा ये तो हम पता लगा ही लेंगे प्रताब जी कि किसका नुकसान है और किसका फायदा पता लगा लेंगे पता लगा लेंगे आप यहां क्या हुआ है सर मेरा जी बात ही कुछ ऐसी है इसलिए आना पड़ा बताये सर नी तो हम आपको और सूरज को अपने साथ ले जाने आए क्यों बस कुछ काम है बताये ना सर क्या हुआ है सब बताते पता चल जाएगा आप मेरे बच्चों को ऐसे ले नहीं जा सकते क्या हुआ आए सर बताये ना मेरा जी बात यह है कि आमें मुकुल का पता चल गया है मुकुल का पता चल गया वो ठीक तो है ना चलिये तो सही इसब बताते है आईए चो आईए आईए रहे अभी जी यह सब क्या हो रहे है आपने तो कहा ता मुकुल मिल गया है फिर कहा है मुकुल सब पता चल जाएगा मेगा जी सब पता चल जाएगा और यह आप मेरे बच्चों के साथ क्या कर रहे है मेगा जी शानत हो जाए पहले हमें अपना काम करने दीजे हम पिर आपको सब बताएंगे. आप लोगों ने हमें इस कुरसी पे क्यों बिठाया है? क्या करने वाले हैं आप लोग हमारे साथ? आपके ब्लाद साम्पल्स लेने, टेस्टिंग के लिए. टेने? इसका मतलब आप लोगों ने जूट बोला? आप मेरे बच्चों के साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकते. बेटा, डोन्ट वरी. कुछ नहीं हूगा, ओके? प्लीज मुझे यहां से लेके चलो, मुझे बहुत डर लग रहे हैं. क्या हो रहा हम मुझे लेके चलो, हमें यहां से. मेगा जी, अपने बच्चों को जरा शान्त रहने के लिए कह दीजिए. डियाने टेस्ट कर ना बहुत जरूरी है हमें. देख में, प्लीज. जो भी उस घर में गया, उसने पहले फ्रिज कोला, फ्रिज के अंदर रखा हुआ सीर उठाया, और वहां से गायब होगया. क्योंकि वह जानता था, कि नीतू, मेगा और सूरज तीनों के तीनों बेहोश थे. असर किसी को तो मालूम दा कि मैदान साफ है, ये नीतू और उसकी माँ तो सदमे में बेहोश थे, और ये सूरज, ये तो पहले से ही नशे में दुद पड़ा हुआ था. ये जो भी है, कई वो वीना के आने के बाद? ये पर सर, वीना के पहुचने से पहले? सर तो वीना के जाने के बाद ही गायब हुआ है. क्यों नीतू और उसकी मान ने कटेवे सिर को देखा और वो भी होश हो गई. सूरज पहले से नशे में पड़ा हुआ था. किसी ने मौके का फैदा उठाया और सिर लेके गाया भोगया. वो जरूर जानता था, वीना ने पैसे कहा गाड़े हैं, बस उसने पैसे निकाली और उसी जगे में लाश को गाड़ दिया. लेकिन सर उसने लाश को वहीं पर क्यों गाड़ा? वहीं तो, वो अगर चाता था तो लाश को जंगल में कहीं पर भी गाड़ सकता था. वगर लाश उसने वहीं पर गाड़ी, उस पैसे के जगे में क्यों? लगता है उसने जान बूच कर किया यह, जान बूच कर. लेकिन सर, कोई ऐसा क्यों करेगा? शाहत पसाने के लिए, फ्रेड़ी, पसाने के लिए. पर ऐसा करेगा क्यों? अभी जी, वो ही करेगा जो गायब है. मुकुल. बोलता हमके. बस, इस मुकुल ने भी कुछ नहीं किया. क्या? यह तुझे केसे बता चला? पता है बस. अरे? यह अच्छा है? आप एक के बाद एक पहली का जाल हमारे उपर फेकते रहिए? और हम ऐसे ही सौल करते रहे? काम है भाई साब आपका? तेख सालूंके, इतना तेरा होने की जरूरत नहीं है. तेरा भी काम है बताने का. बता. मालूम है मेरा काम है. इसलिए जो बतारों सुनो, यह बिना सर वाली जो लाश है यह मुकुल की है. इसलिए मुकुल यह करी नहीं सकता. मतलब वो सूरज और नीतु का डेने मैच हो गया? तब ही तो पता चला मैं भाईया. हाँ, हाँ, हाँ. तो पिर इसका सर? हाँ, फिर वह बात, फिर मुझी से बुच रहाँ. मैं इतना बता सकता हूँ कि यह जो लाश है, यह मुकुल की यह जिसका धड़ है, सर गाया मैं. और आशिश का सर है, लेकिन धड़ गाया. अब जीएट, अगर यह मुकुल के लाश है, तो मुकुल ने कुछ भी नहीं किया. अब आशिश हर मुकुल दोनों करी नहीं सकते, क्योंकि दोनों की महत हो चुकी है. वीना उसने भी नहीं किया, और प्रता, वो तो करी नहीं सकता. तो फिर इस सब के पीछे है, कौन? सर, मिल गए. जरवा, बुट ज़ग. क्या है यह? सर, वो उसका नमबर मिलिया, सर. सीक्रेट नमबा? अड़े, सीक्रेट नहीं है, सर. यह उस आदमी का नमबर है, जिसने गिरी नगर के जंगल तक वीना का पीछा किया. वहां से पैसे निकाले और फिर आशीश का सिर और मुकुल की बॉड़ी वहां पे रखती. हैसे कैसे? इसको नहीं बताया ने तो रात बर सोयेगा ने. देख सामने के बात ही है, कि जो आदमी उस रात मुकुल के घर में मौजूद था, उसका फोन हमने ट्रेस किया. लोकेशन पता चल गया, तो फोन वहीं परता जहां पर वीना पहुंची थी. अगर यह है कौँ? सर, नेमचन. नेमचन? अलो, सुनिये. जी. यह नेमचन खहां रहता है? सर, यहां रहता है. वहां पर? जी. आज तु गया. आज मैं तुझे जान से मार दूँगा. मेरी मदद करो. बचाओ, बचाओ. छोड़ तो मुझे. तरवाज खोलो, नेमचन. अख्री सासें लेले. गया तु गया. मद छोड़ूगा नेम. मद छोड़ूगा नेम. मद छोड़ूगा. कौन है आप लोग? अंदर कैसे आए? का है वो? कौन? वो अदमी का है? इसे तु मारने वाला था? मारने वाला था? इसको? नाटक नहीं समझे. हमने बार से सुना है. तुम दम्की दे रहे थे किसी को जान से बानने की. वो तो सर में रियल सल कर रहा था. क्या? रियल सल? जी. क्या है कि मैं एक्टर हूना? तो अपने सीन के रियल सल कर रहा था. एक्टर? जी. कहा है वो दूसरा आदमी? कहा है वो अप्टर? दूसरा अप्टर? यह देखिए सर. मैं अपने हेड़फोन से सीन सुन सुन के डायलोग बोल रहा था. अरे लेकिन दूसरा कहा है? दूसरा? मुझे माप कर दीजे. मुझे जाने दीजे. मुझे मत मारिये मेरे चुड़योडे बच्चे. मुझे माप कर दीजे. यही आवाज सुनी थे ना आपने, सर? वाह! मैं धन्न हो गया. आज मेरा सपना सच हो गया. मैं बहुत बड़ एक्टर बन गया. मा, मैंने बोला था ना, मैं एक दिन बहुत नाम कमाऊँगा. बहुत बड़ एक्टर बनूँगा. अच्छा. तो अपनी मा को यही बता दो कि एक महान एक्टर बनने के साथ साथ तुमे एक बहुत बड़े किर्मिनल भी हो. किर्मिनल? पूरी कुंडली है तुमारी हमारे पास, समझे? तुम लाशगाड ने गिर के जंगल में गहते हैं, है? विजेत, इसके तो पसी ने चूटने लगे. बताओगे या, सारी अक्टिंग निकाल दो तुमारी. बताओ जलने. मुझे माप कर दो, मेरे केरियर का सवाल है. अकर मैं जेल चला गया, तो मैं कभी बड़ा एक्टर नहीं बन पाऊंगा, सर. मैं कभी बड़ा एक्टर नहीं बन पाऊंगा. क्यों किया तुमनी है? सर, वो मुझे कॉंट्रेक्ट मुला था. कॉंट्रेक्ट? किस नहीं दिया था कॉंट्रेक्ट? सर, उस राग ग्यारा बजे एक कार आखे रुकी थी. और थोड़ी से खिड़की कोल कर, मुझे एक चिट थंबा दी थी. किस थे? सर, मुझे पीछे वाले दरवाजे से एंट्री करनी थी. और मुखकल के घर की चावी मेरे पास पहले से जी थी. कौन था वो? कौन था वो? नहींपता सर. पैसे देने तो गय होगे ना उसके पास? नहीं सर. वो सारे कैसे मेरे पास रहने हों. क्या? सारा कैसा तुमारे पास है, है यहांपर? पैसा लेकर भागी क्यों नहीं पहरा है वो क्या है कि सब मुझे उन पैसों में से एक त्या हिस्सा ही मिलने वाला था और मुझे पैसों कोई लालाच नहीं था मुझे तो बस जुनून था एक्टिंग का सिरुप एक्टिंग का मैं मुंबई में कुछ कर ना चाहता था धाल कि मई इक्टिंग मैं सब बहुत भागदौर की कोई रोल नहीं रहा था वह मुस्किलppyback इचले दीनों ही मुझे एक का रॉल मिला था देवी सेरियल बाभ भी कभ कि यह जा सकता था आप रात के दो बजे कोई घर के अंदर गुस्सा है कि फ्रिज में से आशिश का सर निकालता है और लेकर भाग जाता है उस अदि घर के अंदर तीन लोग बेहोश थे कि जरूर उन तीनों वेसे कोई तो जानता था कि सर गायब होने वाला है और कौन गायब करने वाला है लेकिन अबजीद एक सवाल बड़ा परेशान कर रहा है मुझे असर सवाली बहुत इंपॉर्टेंट है उस इंसान को कैसे पता चला कि ये तीनों भोश में आएंगे ही ने नेमचंद आशानी से आएगा और फ्रिज में से सर निकाल के चला जाएगा वो जो भी था सब जानता था बस बयोश होने का नाटक कर रहा था वो इंतुजार कर रहा था कि कब अपना प्लैन सक्सेस्फुल हो जाए और वैसे हुआ भी प्लैन सक्सेस्फुल हुआ तो फिर बताओगे यह कान है वो अपकी कहने का क्या मतलब है हम में से मारा है किसीने अंकल को देखिये मेरे पापा की भी तो जान गई है और आप कुछ भी बोलेंगे देखिये मेरे डैड और मेरे बीच में प्रॉब्लम्स थी लेकिन उसका मतलब यह नहीं कि मैं उनकी जान ले किसने किया है मैं छोड़ो कि नहीं तुम लग को माम की समालो किसीने आरे डाट का खून किया है मैं जोड़ो कि नहीं लग को विना जी जानना चाहोगी किसने मारा आपके पती को जानती हो किसने मारा आपके पती को जानती हो किसने मारा आपके पती को मारा है मेह घाने मेरी मौम किसी को नहीं मार सकती यह हमारी सगी मासे भी बढ़कर है और इनों ने तो हमें अपने बच्चों से भी जादा प्यार किया है तो फिर पूछो अपनी मासे नेम चंद से मिलने क्यों गई थी मिगा जिए आपके सारे फोन रेकर्ड्स हमने चेक किये यह उस रात 11 बजे आप नेम चंद की वा गई थी क्यों मॉम प्लीज बो लो सच क्या मॉम प्लीज बो लो सच क्या है मॉम से क्या सच है यह सच है अब यह भी बता दीजे कि ऐसा किया क्यों आपने? मुकोल आशिश प्रताब, इस तीनों ने मिलके मेरे भाई को धोका दिया, अंकित को धोका दिया अंकित इस कंपनी का मालिक था, उसने अपने इन तीनों दोस्तों को काम दिया, कंपनी में पार्टनर बनाया लेकिन इन तीनों बेई मालों ने सब कुछ अपने नाम किया और अंकित को मा डाला और ऐसे जताया, जैसे उसने आत्मत्या की हो, मुझे इन तीनों से बदला लेना था और अपने भाई के पैसों को भी वापस पाना था इसलिए मैंने मुकुल से दूसरी शादी की, क्योंकि मुझे अपने भाई का बदला पूरा करना था बदले किया, एक बात बतो हमेगा, आशिश का सिर तुमने फुरिज में क्यों रखा और फिर उसे बाहर क्यों निकाला क्योंकि मुझे इस सूरज पर, सूरज पर इजलाम डालना था वीना को फासना था वो फेक इंकम टेक्स का कॉल भी मैंने ही किया था ताकि ये दोनों घबरा जाए और वैसा ही करे जैसा मैं चाहती हूँ, सूरज को भी अपने पापा के खिलाफ मैंने ही करवाय था क्यों मॉम, क्योंकि ऐसा क्योंकि सूरज और वीना अच्छे तरह से जानते थे कि अंकीत का कतल इन तीनों ने किया है और ये जानते हुए भी इन दोनों ने उनका साथ दिया मेगा जी, पदले की आग में तुमने क्या किया तीन मासुम बच्चों के सिर से उनके पिता का साया हटा दिया दो दो खून किये कानून तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता कड़ी से कड़ी सजा होगी आपको शायद पंसी